बांगलादेश में तख्ता पलट के बाद जारे हिंसा का सबसे ज्यादा असर हिंदू अल्प संख्यकों पर हो रहा है बांगलादेश से आरही रिपोर्ट्स के मताबिक हिंदू बहुल इलाकों से लगतार हत्या आखजनी और लूट पाट की खबरें आ रही है हिंसा के बेच हिंदू मंदिरों को निशाना बनाया जा रहा है मंदिरों को तोड़ा जा रहा है बांगलादेश में तख्ता पलट के बाद जारी हिंसा का सबसे ज्यादा असर हिंदू अल्प संख्यकों पर हो रहा है पूरे बांगलादेश से हिंदू पर हमले और उनकी संपत्यों में आखजनी की खबरे आ रही है हिंदू के घरों और मंदिरों को चुन-चुन कर उन पर हमला किया जा रहा है पिछिल्दीरे जावास्षो माई उल्टो दिक्थे के शे आमार बाशार मुद्धे ठूके आमार बाभा एक जुन ब्याफशा करें शेयतार ब्याफशार पोतिष्टान आमार भाई एक जुन डाकतार छोटोका कर छेले तार चेम्बरों आमादेर बाशार मुद्धे एई चेम्बरेर मुद्धे भुके आमादेर पुरा भाईगा चुई राक्कित चु राखे डाई आमार काका के खुष्ठक झुष्ठक जीघाक चुफष बॉडינे ध्या हुक पित भईयाय। आमार माच उट्नीरुपाई होया धर देखने ब् mortar फैन बोलें, खाबच जालेर जोग बोलें, एकटा ग्लास बोलें, कित फोड़ाँ झोया चुटाइगाई बाबा जातो टुकु पार्ष्टे छभीतु से बाबारे मार्से, बाबार गाया हाद्दी से अब छोटो काका तो पलाई है समा छोटो काके ओरा कुस्ती से बड़े आमना कोटता निरुभाए, आज केरे इस हात्रोदेर कारोने आमना एकर की देश चेरे निजर जॉयगा जो मी, छेरे की आमना हिंडिया पलाई दा बाइटामोने खुरते से शबाई, क्यानो हिंडिया जाबो, आमना साधीन देशी बास कोरी ना, आमना अधेश न ना गोरीक ना, तो ताले क्यानो हमने शेदी इरुकम होगे, आमना तो साधीन वर्ड हिंदू फेडरेशन के बांगलादेश चैप्टर की रिपोर्ट के मुतामिक पांगलादेश के 49 जिलों में हिंदू को बनाय गया निशाना, घरों से लेकर मंदिरों तक में तोड़ फोर, आगजनी और लूट, हिंदू नेताओं की हत्या की गई है, और उनके घरों को जलाय गया है, राजिनी तिसे जुड़े हिंदू नेताओं को खास तोर पर निश और आरसेश जैसी सस्थाएं भी बांगलादेश में हिंदू पर हो रहे अत्याचार का विरोध कर रही हैं, साथ ही सरकार से मांग भी कर रही हैं कि बांगलादेश में हिंदू की सुरक्षा का प्रबंध किया जाए पंगलादेश में दस प्रत्सित के लगवग हमारे हिंदू बंधू भी रहते हैं, उनकी भी सुरक्षा आवर्सेख है, इसलिए वहां की सेना सिर्थ की समय जिनके हाथ में सत्ता है, उन लोगों से हम यह अनुरोध करना चाहते हैं कि हमारी हिंदू जंता को कोई परिशानी पंगलादेश में सबसे ज्यादा अल्पसंक्यक हिंदू ही हैं, ऐसे में उनकी सुरक्षा अब एक बड़ा मुद्दा बंती जा रही है, बंगलादेश ब्यूरो आफ स्टेटिस्टिक्स के मताबिक देश भर में सबसे ज्यादा 7.95 प्रतिश्यक हिंदू ही हैं, इसके प्रतिश्यक हिंदू ही हैं, शेख हसीना के देश छोड़ने के बाद बंगलादेश में हिंदू के साथ हो रही हिंसा का असर इनके चेहरे पर साफ पढ़ा जा सकता है, बंगलादेश में तक्ता पलट की साजिश में I.S.I. का नाम भी सामने आ रहा है, ऐसे में माना जा सकत है कि बंगलादेश में हिंदूओं पर हो रहे हमले सुनियोजित और एक सोची समझी साजिश का हिस्सा हो सकता है, बंगलादेश में अब अंतरिम सरकार का गठन होनी जा रहा है, ऐसे में हिंदूओं की सुरक्षा एक ऐसा मुद्दा है जिसका असर आने वाले समय में भारत बांगलादेश के संबंदों पर भी दिखाई दिगा बांगलादेश के कई जिलों में इस वक्त डराने वाली तस्वीरें आ रही है क्योंकि भीड लगातार हिंदूओं और उनके धार्मी कास्ता से जोड़ी चीजों को टार्गेट कर रही है आलम ये हो चुका है कि वैश्विक मंच पर इस बरबरता के खिलाफ आवाज उठ रही है बांगलादेश में हिंदूओं से बरबरता लोक गायक राहुल आनंद के घर थोड़ फोर दंगाईयों ने घर को किया आग के हवाले सोचिए एक लोक गायक से किसी की क्या दुश्पनी हो सकती है सोचिए एक लोक गायक पर किस बात का घुच्सा निकाला जा सकता है लेकिन राहुल आनंद को पांगलादेश में अलपसंख्यक यानि हिंदू होने के कीमत चुकानी पड़ रही है धाकर में मौझूद उसके घर में घुचे दंगाईयों ने पहले तोड़ फोड़ की और फिल घर को आग के हवाले कर दिया लेकिन ये बांगलादेश में घट रही बरबरता भरी कहानी का चोटा सा हिस्सा है देश में कुछ 64 जिले हैं 21 जिलों में हिंदू की बड़ी अबादी है और 49 जिलों में हिंदू दंगाईयों के निशाने पर हैं अधारत के तमाम पडोसी चलने हैं मंतिर तोड़े जा रहे हैं चुन-चुन करके हिंदों को निशाना बनाया जा रहा है और तब भी हम इध्यास के उपरतों को ढूड़ने का प्रयास नहीं कर रहे हैं कि इस प्रकार की दुर्भाज्यपूर इस्तिती क्यों वहाँ पर पैता हुई चुन-चुन कर उनके घरों को टार्गेट किया जा रहा है बहु बेटियों की इज़त के साथ खिलवार किया जा रहा है और ये सब को चुआ है शेख हसीना सरकार के तक्ता पलट के बाद यही वज़य है कि बांगलादेश में हिंदूों के साथ हो रही बेरहमी पर आवाज उठने लगी है जो हमारे अलपसंख्यक हिंदू भाई हैं उनकी मा बहन बेटियों की इज़त आवरू पर बात ना आ जाए इसके लिए भारत को चोकन्ना रहना पड़ेगा और पूरी ताकत के साथ अपने अलपसंख्यक हिंदू भाईों के साथ पूरी देश को खड़ा होना पड़ेगा वहां के हिंदू भाई बहन परिशान है मंदरों में तोड़ फोड की जा रही है बहुत उपद्रों मचे हुए है भारत सरकार से हमारी प्राथना है कि अब बहुत ही जल्दी भारत को अपना विसाल दिल दिखाते हुए बांगला देश में रहने बाले हिंदूों के लिए विसेश विवस्था के साथ द्वार खोल देने चाहिए। कर रहे हैं कि एक सुनिश्चीत करें कि वहां के हिंदू सुरक्षीत रहे हैं और विश्वास है कि सरकार के कदम उठाई हम यहीं अपील करना चाहेंगे आन्ने देशों की सरकारों से कि भारत सरकार से और अन्ने देशों की सरकारों से कि यह जो बंगलादेश में जो तांड हिंदुओं के लिए बंगलादेश इसकादर असुरक्षित हो चुका है कि वहां से उन्हें निकालने के खबायद शुरू की गई है सुनिए बंगलादेश से भारत आये एक ट्रक डैवर ने वहां क्या देखा उधर बंगलादेश में हिंदुओं पर हो रहे अत्याचार को लेकर सदकुरु जगी वासुदेव ने भी अप्रत्य जाहिर की है उन्होंने अपने एक्स हेंडल पर लिखा ये बंगलादेश का अंतरिक मामला नहीं है हमें अपने पडोसी देश में अल्प संख्यकों की सुरक्षा सुनिश्चित करनी चाहिए उनकी रक्षा करना हमारी जिम्मेदारी है सच यही है कि बंगलादेश में हालात वेकाबू है और इन वेकाबू हालात का सामना अल्प संख्यक समुदाय को करना पड़ रहा है बंगलादेश में अल्प संख्यकों पर हमले जारी है बंगलादेश के 49 जिलों में हिंदूओं को निश्चाना बनाये गया घरों से लेकर मंदिरों में तोड़ फोड की गई खबर ये है कि कई हिंदू नेताओं की हत्या कर दी गई है और हिंदूओं के घरों को जलाया गया है हिंदू महिलाओं को भी अगवा किया गया राजनीती से जुड़े हिंदू नेताओं को निश्चाना बनाये जा रहा है और वो लोग अपनी जान बचाने के लिए भाग रहे हैं वर्ड हिंदू फेडरेशन के मताबिक बांगलादेश में रहने वाले हिंदू और सुरक्षित हैं और हिंदूओं पर हमला तेज होता जा रहा है पांगलादेश में हिंदू विरोधी जमाद कटरपन्ती चहरा आंदोलन सिर्फ मोहरा हसीना के जाते ही गूनी खेल शुरू बांगलादेश में शेक हसीना के इस्तीफे के बाद धी माहौल ठंडा नहीं हो रहा है हर तरफ आगजनी हमले लूट पाट और हत्याओं का दौर चल रहा है जिसे जो जहां मिल रहा है उसे ही लूट कर भाग रहा है कानून विवस्था धरशाई है लेकिन जो सबसे डरावनी कहानी है हो ये के अल्प संक्यकों को टार्गेट करके निशाना बनाये जा रहा है शेक हसीना के तक्ता पलट के बाद जिसका डर था बीते 24 घंटे में वही हो रहा है हम लोगों का घर करोबर सब आग से जला दिया गया है बहुत प्राब्लम है और ये हम नहीं कह रहे है बांगलादेश के अखबार चीख चीख कर कह रहे हैं बांगलादेश के सबसे बड़े अखबारों में से एक तडेली स्टार ने हिंदूओं के हालाद का जिकर करते हुए अपने अखबार में लिखा है हिंदूओं के घर और दुकानों पर 27 जिलों में हमला हुआ वहीं न्यू एज के मुदाबिक हिंदूओं के घर व्यापारिक संस्थान और मंदिनों पर ताबड तोड हमले हो रहे हैं ये सुर्खिया बांगलादेश के अखबारों की हैं लेकिन जो तस्वीरें बांगलादेश से सामने आ रही हैं वो इन सुर्खियों की तामील करती हैं रोती हुई इस मासूम के घर पर कटर पंथियों ने हमला कर दिया इन्हें ये भी नहीं मालूम कि इनकी खता क्या है मिझेलिय जावास्व माई उल्टो दिछके के आ रही है है अमार बाशार मुद्धेट Thursday दूखे आ मदेर पूरा भाई चुइड कि पूरा ठुल डाप़े डाई आउन आउनโझद के खुश्ति शलों नाराजगी शेक हसीना से परेशानी आरच्छन से गुस्सा शेक हसीना के तक्ता पलट के बाद से राजधानी ढाका में स्थित भारतिय सांसकृतिक केंडर में तोड़ फोड़ की गई दो हिंदू पार्शदों की हत्या की खबर है काजल रॉय के अलावा रंगपूर जिले में अवामी लीक के हराधन रॉय की गोली मार कर हत्या कर दी गई खबरों के मताबिक हराधन रॉय को पीट पीट कर उनकी हत्या कर दी गई धाका में इस कौन वंदिर पर हमला किया गया और इसके साथ ही बांगला देश के 27 जिलो में हिंदू पर हमले हुए हिंदू की दुकानों में तोड़ फोड और लूट पाट की गई एक ही जिले में 12 हिंदू के घर जलाई गए पंचगड में हिंदूों के घरों में लूट पाट के बाद तोड़ फोड़ की गई दिनाजपूर में 10 हिंदूों के घरों पर हमला किया गया लक्ष्मिपूर में 300 लोगों ने हिंदूों पर हमला बोल दिया उपद्रवियों ने कई मंदिरों पर भी हमला किया कई मंदिरों को आग के हवाले कर दिया ऐसा नहीं है कि बांगलादेश में हिंदूओं के खिलाब माहौल कोई नया है जिस बांगलादेश में जो 1947 में पूर्वी पाकिस्तान कहलाता था हिंदूओं के अबादी 22 प्रतिशत थी वो साल दर साल घटते हुए 2022 में महज 7.9 प्रतिशत रह गई ये आँकडे कहते हैं कि बांगलादेश में भी हिंदूओं के लिए सब कुछ अच्छा नहीं था लेकिन शेख हसीना की सरकार में सरकारी स्थर पर हिंदूओं को थोड़ी बहुत रहात मिलती रही पर अब बांगलादेश में भी हिंदूओं के हालात पाकिस्तान जैसे होने का डर सता रहा है परानी अदावत वर्चसु की जंग दब दबे की होड और हिंसा की आग में धदकता बांगलादेश एक पुरानी कहावत है कि एक म्यान में दो तलवारे नहीं रह सकती बांगलादेश में अक्षर सह यही कहावत चरितार्थ हो रही है क्योंकि शीक हसीना और खालिदा जिया के बीच अधावत वर्चसु और दब दबे की होड़ने देखते ही देखते है हैपी इंडेक्स वाले बांगलादेश को बगावत की आग में छूप दिया आखिर क्यों दो बेगमों की सियासी जंग में फसे बांगलादेश में ये उबाल आया इसे समझने के लिए हमें शीक हसीना और खालिदा जिया के कद्म और कहानी को समझना होगा दरसल ये दोनों बांगलादेश के राजनीति के दो बड़े और प्रमुक चहरे हैं बांगलादेश अवामी लीग के शेक हसीना और बांगलादेश निश्नलिस्ट पार्टी की खालिदा जिया बांगलादेश के राजरीती इनी दोनों कत्तावर नेताओं के बीच छूलती है शेक हसीना बांगलादेश के संस्थापक और बंग बंदु कहे जाने वाले पहले राश्ट पती शेक मुझीवर रह्मान की बेटी है जबकि खालिदा जिया पूर वहसायन अधिकारी और राश्ट पती जिया और रह्मान की बेगम ने दोनों रसूपदार परिवारों से हैं और अपने अपने परिवारों के सियासत को आगे बढ़ा रही राजरीती में एंट्री की बाद करें तो खालिदा जिया और शेक हसीना दोनों की एंट्री एक बड़ी इत्रासदी के बाद हो शेक हसीना के पिता शेक मुझीवर रह्मान को बंगलादेश के आजादी का श्र पती बने लेकिन यहां रुकेंगे एक ब्रेक के लिए ब्रेकी बाद भी खबरों का सिलसला जारी है